इंडिया नायर्ड 14 का लास्ट विग दोस्तों बहुत ही जवर्दस्त और एक्साइटमेंट में भर देने वाला एपिशोड रहा था जिस दौरान की दो दिन के दौरान में दो अलग-अलग महमान कलाकार आये थे और हमारे सभी टौप 15 कंटेस्टन ने बैत तरीन परफॉर्मेंस करके सबों के दिलों में अपने लिए खास जगा बनाई है उसी में ओवन तांगू की पहचान सबसे ज़्यादा यूनिक और अलग बनती हुई जा रही है जिस तरीके से ओडिशन राउंड, मेगा ओडिशन राउंड और ग्रैंड प्रीमियर उसके बाद पिछले विकेंड में जिस तरह का उनका खूपसूरत और उमदा सा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला है दोस्तो लगातार उनकी परसंसा होती जा रही है और सभी के सभी महमान कलाका जो भी अभी तक पहुँचे वे थे इंडियन आडल के मंच पर उन सबों ने ओबों के परफॉर्मेंस की जम के तारिफे की है साथी साथ हमारे जजेज ने भी जिस तरीके से ओबों के परफॉर्मेंस की सराना की है वो काबिले तारिफ है तो आने वाले इस वीकेंड में दोस्तो सल्मान खान का इंतियार इंडियन आइडल 14 में किया जा रहा है क्योंकि आने वाले वीकेंड में अब उनका अगला upcoming movie Tiger 3 रिलीज होने वाला है जिस दोरान की हमारे इंडियन आइडल के सभी कंटेस्टन सलमान खान जी का इंतियार कर रहे हैं और उनकी मौझूद्गी में अपने फूपसूरत और बहतरीन परफॉर्मेस उन्हें डेडिकेट करते हुए करना चाह रहे हैं तो कॉमेंट से तिन में अपनी राय जरूर दीजेगा कि इंडियन आइडल के इस वीकेंड के लिए आप कितने एकसाइटेड है खास कर ओवन तांगू के परफॉर्मेस का आपको कितना बेशब्रिष्ट इंतजार है अपनी राय जरूर दीजेगा उमित करूँगा वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा जिसमें आपने इन सारी बातों को जाना है वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजेगा और इंडियन आइडल 14 के लेटेस्ट अपडेट के लिए आप बने रही है हमारे साथ और देखते रहे हैं प्रवाज जागरन